हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Tuk Tuk electrical. आज हम जानेंगे कि Interlocking क्या होती है। Electrical में आपने सुना होगा कि Interlocking, हमने Interlocking करी हुई है या हमने Interlocking किया हुआ है। दोस्तों सबसे पहले तो समझेंगे कि Interlocking शब्द क्या है और ये कैसे करते हैं Electrical में Interlocking, ये भी समझेंगे। आपको इसके नाम से ही पता लग जा रहा होगा Interlocking. Interlocking का मतलब हो गया कोई भी इंस्ट्रूमेंट है हमारा, जैसे ये पैनल है और यहाँ पे दो स्विच दिए हुए हैं। Interlocking का मतलब ये हो गया कि इंटरनल से लॉक है ये। सपोज आपने देखा होगा reverse forward starter, reverse forward starter आपने देखा होगा। रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर में क्या होता है, उसमें Interlocking रहती है। Interlocking रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर में रहती है, जिससे क्या होता है कि हम चाह के भी, जैसे मान लीजिए उस पैनल में दो स्विच हैं, एक रिवर्स के लिए है एक फॉरवर्ड के लिए है, तो हम चाह के भी अगर ये दोनों स्विच दबा देंगे तो दोनों चीज़ें नहीं चलेंगी, एक ही चीज़ चलेगी, यानी एक ही डायरेक्शन में चलेगी, या तो रिवर्स चलेगी या फिर फॉरवर्ड चलेगी। जो स्विच आपने पहले दबाया होगा वो उसी डायरेक्शन में चलेगी। जैसे आपने रिवर्स अगर आप दोनों दबा रहे हो तो एक अगर पहले दब गया होगा, सपोज़ करिए अगर रिवर्स दब गया है तो वो रिवर्स में ही चलेगी, फॉरवर्ड में नहीं चलेगी। कहने का मतलब ये है कि Interlocking कहते हैं कि अगर आप कुछ करना भी चाहें उसमें तो ना कर सकें, उसमें एक्सीडेंट ना हो सके। किसी भी मशीन में Interlocking होती है। जैसे हमारी कोई मशीन है, उसमें क्या होता है कि कोई स्क्रू है, उसमें स्क्रू लगा है और यहाँ पे हमारी मोटर लगी है शाफ्ट के थ्रू। अब इसमें इसका ये रूल है इस मशीन का कि इसमें जब तक हीटिंग ना आ जाए तब तक ये मोटर ना चले। यानी कि इसमें मटेरियल अगर सपोज़ करिए इसमें मटेरियल है उस मशीन में, उसका ये रूल है कि अगर मटेरियल ये जाम रहता है, इसमें मटेरियल है पहले से ही, और अगर किसी ने मोटर चला दी और ये हमारी शाफ्ट से ये स्क्रू घूमेगी तो मोटर तो अपना वर्क करेगी, लेकिन ये शाफ्ट जाम रहेगी स्क्रू, तो इसके वजह से एक्सीडेंट हो सकता है। मोटर हमारी चल के अगर ट्रिप नहीं हुई वो तो हमारे स्क्रू को ब्रेक कर सकती है या तोड़ सकती है, जिसकी सेफ्टी के लिए हमने Interlocking कर दी। एक मान लीजिए पीएलसी में Interlocking कर दी हमने कि हमारा जो स्क्रू है या हमारी जो मोटर है वो तब तक नहीं चलेगी जब तक कि इसमें 200 डिग्री टेम्परेचर ना आ जाए।
अगर 200 डिग्री टेम्परेचर आ गया है, तब जाके हमारी मोटर चलनी चाहिए। यही होती है दोस्तों Interlocking. Interlocking का मतलब होता है सेफ्टी। और आपने देखा होगा, अगर आप इंडस्ट्री में काम करते हैं, जैसे मान लीजिए एक ये हमारा ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर से सप्लाई आई हुई है, ये ये हमारी सप्लाई आई हुई है पावर की, ठीक है। और ये हमारा एक ब्रेकर है डीजी का, ये हमारी सपोज़ करिए ये डीजी से चल रहा है, डीजी वाला ब्रेकर ऑन ऑफ करने वाला ये है, और ये पावर सप्लाई का ब्रेकर है जो हमारे गवर्नमेंट से आती है। तो क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि पावर चली गई तो हम डीजी को स्टार्ट करते हैं, तो इसमें Interlocking रहती है। Interlocking क्या रहती है कि अगर पावर चली गई और हमने डीजी चालू कर दिया, ठीक है, और डीजी चालू हम तभी कर पाएंगे जब इसको ऑफ करेंगे। Interlocking यही रहती है, या फिर ये ऑटो में ऑफ हो जाती है। अगर इसमें अंडर वोल्टेज रिले लगी रहेगी आपके एसीबी में, तो यह अपने आप पावर जाने के बाद आपके पावर की ब्रेकर ट्रिप हो जाएगी, जिससे अगर पावर बाई चांस आ भी सकती है, आ भी जाए तो एक्सीडेंट ना हो। तो क्या होता है, जैसे हमारी ये डीजी है, डीजी की सप्लाई जैसे पावर चली गई तो हमने डीजी ऑन कर दिया, ये ट्रिप हो गई। अब क्या है, पावर आ गई तो ये पावर ऑफ रहेगा, जिससे हमारा शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। दोस्तों यही होता है Interlocking. और मान लीजिए कि आपकी डीजी बंद हो गई, तो अब सपोज़ करिए कि पावर आ रही है तो डीजी वाला, डीजी किसी ने स्टार्ट कर दी, तो ये जब तक ऑफ नहीं रहेगा तब तक ये वाला ऑन नहीं कर सकते हैं। मतलब दोनों में ये ऑफ होना चाहिए एक, और एक ऑन होना चाहिए, तभी एक ऑपरेट करेगा। अब आपने सुना होगा रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर में Interlocking, तो उसमें क्या हो रहता है, दो कॉन्टेक्टर रहते हैं हमारे, ये हो गया रिवर्स का, ये हो गया फॉरवर्ड का। तो इसमें एड ऑन ब्लॉक लगा रहता है। एड ऑन ब्लॉक आपने सुना होगा, या इसको ऑक्सिलरी ब्लॉक कहते हैं, एनओ और एनसी वाला। एनओ और एनसी का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए यह इस एक एड ऑन ब्लॉक इसमें लगा है, एक एड ऑन ब्लॉक इसमें लगा है, और दोनों में हमारा एनसी लगा हुआ है। एनसी का मतलब आप लोग जानते ही होंगे, एनसी का मतलब होता है नॉर्मली क्लोज। ये एक जो हम इस कॉन्टेक्टर को फॉरवर्ड के ए वन में और ए टू मान लीजिए ये कॉयल है, ए वन और ए टू। तो यहाँ से हमने सप्लाई उठाई एनसी से लेके इसकी कॉयल में देंगे और जो दूसरी सप्लाई आ रही है, ये सॉरी ये एनओ से एनसी से आया और ये इसके कॉयल में देंगे। और फिर जब रिवर्स को स्टार्ट करने वाली सप्लाई जो रहेगी वो यहाँ से होते हुए एनसी से होके, इसके एनसी से होके इसके कॉयल में जाएगी, जिससे कि हमारा ये कॉन्टेक्टर मान लीजिए होल्ड नहीं है तो ये एनसी रहेगा और सप्लाई हमारी रिवर्स कॉन्टेक्टर में चली जाएगी ए वन में, तो हमारा रिवर्स वाला स्टार्ट हो जाएगा। और अगर मान लीजिए ये रिवर्स वाला स्टार्ट हो जाएगा तो ये जो एनसी है ये एनओ हो जाएगा। अगर बाई चांस किसी प्रॉब्लम से सप्लाई हम इसको फॉरवर्ड को स्टार्ट करना चाहेंगे, रिवर्स चल रहा है हमारा तो फॉरवर्ड को अगर स्टार्ट करना चाहेंगे तो मान लीजिए रिवर्स होल्ड है तो ये एनओ रहेगा और सर्किट को ओपन किया रहेगा, जिससे हमारा ये फॉरवर्ड नहीं चलेगा। तो जब हम इसको रिवर्स को बंद करेंगे तभी फॉरवर्ड को चला सकते हैं, और जब फॉरवर्ड बंद करेंगे तभी रिवर्स को चला सकते हैं। यही होती है Interlocking किसी भी मशीन में। बहुत सारे ऑटोमेशन में आपको Interlocking मिलेगी। आपने ये तो समझ लिया पावर और डीजी का। अगर आपको किसी और मशीन की Interlocking के बारे में पूछना है या जानना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक और subscribe करें।